Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण कंटेंट है और ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो SRI DEV SUMAN उत्तराखंड से अपना जो है बैचलर कर रहे हैं। और यहाँ पर बता दें कि ये जो महत्वपूर्ण वीडियो है, आपका एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी हो चुका है 2024 का, यानी कि एनईपी का जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है और ये जारी हुआ है सेकंड सेम और फोर्थ सेम सभी कोर्सेज के लिए। ऐसा नहीं है कि ये ह्यूमैनिटीज़ के लिए ही है, सभी कोर्सेज के लिए है, चाहे आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं, चाहे आप ह्यूमैनिटीज़ कर रहे हैं, चाहे आप कॉमर्स कर रहे हैं, चाहे आप साइंस कर रहे हैं, किसी भी कोर्सेज से हैं, सभी का यहाँ पर शेड्यूल जारी हो चुका है। पेपर जो आपके होने हैं शुरू, वह छः तारीख से शुरू होने हैं। अब बस आपको ये देखना है कि पहला पेपर आपका कौन सी डेट में और कब पड़ रहा है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि काफ़ी स्टूडेंट्स का मैसेज ये भी आ रहा है कि अभी तक जो है एग्जामिनेशन फॉर्म तो नहीं आए हैं, फिर डेट शीट क्यों जारी कर दी गई है। तो आपको बता दें कि एग्जामिनेशन फॉर्म बाद में भी आ जाते हैं कभी-कभी और डेट शीट जारी हो जाती है, जिससे स्टूडेंट्स अवेयर हो जाएँ कि उनके एग्ज़ाम जल्दी ही हैं। तो अब बस समझिए एक महीना ही, एक सवा महीना आपके पास है। और सेकंड सेम के स्टूडेंट्स को तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड सेम के हमने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अपलोड कर दिए हैं, बाकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। लास्ट ईयर भी काफ़ी तैयारी कराई गई थी सेकंड सेम के स्टूडेंट्स की, तो वहाँ प्लेलिस्ट में आप जाकर सेकंड सेम के स्टूडेंट्स तैयार तैयारी कर सकते हैं। ह्यूमैनिटीज़ के सारे सब्जेक्ट हैं, साथ में आपके माइनर इलेक्टिव भी अपलोड हैं। माइनर इलेक्टिव में आपको जो साइंस के व्याकरण हिंदी है वो आपको मिल सकता है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर। बाकी आपकी जो भी क्वेरीज है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हमारी जहाँ तक कोशिश बनेगी हम आपकी जो है क्वेरीज को पूरा करने की कोशिश करेंगे। अब आप भी एक कोशिश कर लीजिए, एक छोटा सा लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपके शेयर करने से ये जानकारी सभी स्टूडेंट्स तक पहुंचेगी जो सेकंड सेम और फोर्थ सेम SRI DEV SUMAN से अपना कर रहे हैं किसी भी कोर्सेज से। प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है और अभी तक हिंदी मिरर का हिस्सा नहीं बने हैं और बेनिफिट्स ले रहे हैं वीडियो का, तो एक सब्सक्राइब तो बनता है, कर लीजिए और बेल आइकन हिट कर लीजिए, क्योंकि इतनी बेनिफिशियल वीडियो आप तक पहुंचती है तो एक सब्सक्राइब तो आप कर ही सकते हैं। चलिए देख लेते हैं पहला पेपर किसका जा रहा है। तो छः तारीख में जो पेपर, अब काफ़ी स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे हैं कि मैडम डेट इसकी एक्सटेंड होगी या नहीं।
तो कुछ कह नहीं सकते। लास्ट टाइम भी काफ़ी स्टूडेंट पूछते रहे थे कि मैडम डेट एक्सटेंड होगी, तो हुई नहीं थी, एक दो दिन ही आगे पीछे डेट शीट हुई थी। अगर हो भी, होगी भी तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा वन वीक या फिर मैं मतलब श्योर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी हम तेरह मई इसका मानकर चल सकते हैं कि तेरह मई तक की इसकी डेट जा सकती है। लेकिन फिर भी आप तेरह में और छः में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, आप छः ही मानकर चलिए। अब यहाँ पर कॉमर्स, कंप्यूटर साइंस, फिलोसफी और आपका फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट ये हैं सारे इसमें छः तारीख में। अब यहाँ टाइमिंग आप देख सकते हैं सेकंड सेम का क्या जा रहा है। सेकंड सेम का जो टाइमिंग है माइनर, मेन और बैक और एक्स स्टूडेंट सभी का है यहाँ पर, ठीक है। मेन, बैक और एक्स स्टूडेंट्स। अगर आपका अब काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि हमारी सेकंड सेम में बैक आई थी तो अभी तक हमने फॉर्म तो अभी नहीं आए हैं और आप फोर्थ सेम में, तो अब आप यहाँ पर अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। फॉर्म एक साथ आएंगे, मेन का भी, बैक का भी और एक्स का भी, ठीक है, क्लियर हो गया। अब यहाँ आप देख लीजिए साढ़े सात बजे से पेपर शुरू होना है और साढ़े दस तक चलेगा, वही तीन घंटे का आपका पेपर होना है। यहाँ आप पेपर्स के नाम देख लीजिए और यहाँ पर आप देख लीजिए फोर्थ सेम वाले साढ़े ग्यारह से ढाई बजे तक आपका होना है। अब चलते हैं आगे नेक्स्ट डेट में, सात तारीख में मेजर सब्जेक्ट होना है drawing and painting, bio biotechnology, ठीक है, दो पेपर होने हैं। टाइमिंग हमने ऊपर देख ही लिया है, कुछ टाइम होना है। फिर आठ तारीख में वेडनेसडे में होना है इकोनॉमिक्स, माइक्रोबायोलॉजी, आप यहाँ पर पेपर के नाम चेक करते रहिए। नौ तारीख में होना है आपका एनवायरनमेंट साइंस और संस्कृत का। अब एनवायरनमेंट साइंस का जो पेपर होना है वो जो आपका मेन पेपर है वह होना है। फिर दस तारीख में मेजर आपका पेपर होम साइंस और केमिस्ट्री का है, कोई भी गैप बीच में नहीं है, तो आपको बिल्कुल तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए क्योंकि गैप नहीं है तो बस आपके बैक टू बैक पेपर हैं, पहले से प्रिपरेशन रहेगी तो मुझे लगता है कि आप अच्छे से अटैम्प्ट कर पाएंगे। सैटरडे में मेजर का होना है आपका यहाँ पर स्टैटिक्स, म्यूज़िक और म्यूज़िक तबला वोकल। तेरह तारीख में फिर बारह का संडे है, तेरह में मैथमेटिक्स, बॉटनी का होना है और सोशलॉजी का होना है। चौदह तारीख में जियोलॉजी का है और साइकोलॉजी का है। इसके बाद पंद्रह तारीख में आपका पॉलिटिकल साइंस है। सोलह तारीख में कॉमर्स और हिंदी, हिंदी का पेपर आपका सोलह तारीख में जा रहा है। हिंदी कथा साहित्य और फोर्थ सेम में नाटक एवं स्मारक साहित्य है पेपर का नाम।
हाँ, सिलेबस में जो आपके हिंदी का है नोट्स में सारे प्रोवाइड करा दूँगी और साथ में आपका को करिकुलम जो है फोर्थ सेम का वो भी मैं प्रोवाइड करा दूँगी, ठीक है। अब यहाँ पर सत्रह तारीख में इंग्लिश का है, फिजिक्स का है, फिर इसके बाद अट्ठारह में हिस्ट्री का है, जियोलॉजी, फिर इसके बाद बीस तारीख में एजुकेशन और मिलिट्री साइंस, इक्कीस तारीख में फिर आ गए हम माइनर इलेक्टिव पर। माइनर इलेक्टिव सेकंड सेम का भी होना है और फोर्थ सेम का भी होना है, दोनों ही क्लासेस में माइनर इलेक्टिव होना है। तो माइनर इलेक्टिव अगर B A B S C B com के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी पेपर आपका है माइनर इलेक्टिव में, अब जैसे बीए में माइनर इलेक्टिव जो हम पढ़ा रहे हैं फोर्थ सेम में, हम पढ़ा रहे हैं यहाँ पर आपका रचनात्मक लेखन, ठीक है, सॉरी वो माइनर इलेक्टिव नहीं है, वो आपका वोकेशनल है। तो यहाँ पर वोकेशनल की बात करते हैं पहले। बीए में हम पढ़ा रहे हैं फोर्थ सेम में रचनात्मक लेखन, उसके नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। फिर इसके बाद बीएससी में माइनर इलेक्टिव, यहाँ पर माइनर इलेक्टिव पर आ जाते हैं। बीएससी में माइनर इलेक्टिव हम पढ़ा रहे हैं हिंदी व्याकरण, उसके भी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। सेकेंड सेम के स्टूडेंट्स अगर आपके पास माइनर इलेक्टिव में जो है हिंदी है, हिंदी व्याकरण, तो उसका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उसको आप एक बार देख लीजिएगा। अब बात करते हैं वोकेशनल की। वोकेशनल भी मैंने अपलोड किया है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं को करिकुलम की। अब आ चुके हैं हम को करिकुलम पर। बीएससी बीकॉम स्टूडेंट्स अगर आपके पास को करिकुलम में, चाहे आप बीए के स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप को करिकुलम में, एक ही को करिकुलम चलता है सभी का, ठीक है। एक को करिकुलम चलता है और एक को करिकुलम में जो है आपका वैदिक अध्ययन है, वैदिक अध्ययन के भी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगी, लेकिन इसके एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आएँगे तो ज़्यादातर आप कोशिश कीजिए कि एमसीक्यूज़ की ही तैयारी करें। अब बात करते हैं यहाँ पर इन्होंने दिया है environmental studies and value education, ये किसका है? ये सेकंड सेम का है। इसका मैंने सॉल्विंग भी डाला हुआ है, तो आप इसकी सॉल्विंग देख लीजिएगा। हंड्रेड क्वेश्चन की सॉल्विंग है, साथ में मैंने जो है इसमें आपके प्रैक्टिस सेट भी डाले हुए हैं, उसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अब आते हैं फोर्थ सेम में। फोर्थ सेम में वैदिक स्टडी है, वैदिक मैथमेटिक्स है, तो मैथमेटिक्स तो हम नहीं कराएँगे, लेकिन वैदिक स्टडी के नोट्स हम आपको देंगे फोर्थ सेम के लिए और B A B com B S C सभी के लिए। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए। आपका सारी चीज़ें यहाँ सोल्यूशन हमने दे दिया है। अब फटाफट आप भी एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक करने से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, स्टूडेंट्स तक पहुँच जाएगी। और शेयर भी कर दीजिए। लाइक शेयर कर, करने से क्या होता है, आप हमसे कनेक्ट होते हैं और हमें पता चलता है कि कितने स्टूडेंट्स हमसे कनेक्ट हो चुके हैं और कितना स्टूडेंट्स हमें पसंद कर रहे हैं।